नमस्कार विद्यार्थियों, <clears throat> कैसे हैं आप सब? मैं आपको पद्य का लगभग अपना पूरा कोर्स हो चुका है, पूरी कविताएँ मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ, व्याख्या पढ़ा चुकी हूँ। इसके अतिरिक्त यदि आपको कोई कुछ भी समझ में नहीं आता है तो आप मुझसे कृपा करके पूछ सकते हैं, कभी भी पूछ सकते हैं। मेरे नंबर आप लोगों के सबके पास हैं। और अब हम चलेंगे गद्य साहित्य की तरफ। गद्य साहित्य में भी मैं आपको दो पाठ पढ़ा चुकी हूँ, जिसमें एक आचार्य रामचंद्र शुक्ल का क्रोध है और दूसरा मेरे राम का मुकुट भीग रहा विद्यानिवास मिश्र का निबंध है। अब हम आ, हमारे प्रथम अध्याय पर चलेंगे। साहित्य जनसमूह के हृदय का विकास नामक निबंध आपके यहाँ लगाया हुआ है। आ, इस निबंध को पढ़ाने से पहले मैं आपको बालकृष्ण भट्ट जी के बारे में आ, कुछ छोटी मोटी जानकारियाँ देना चाहूँगी, उनके बारे में बताना चाहूँगी। देखिए, बालकृष्ण भट्ट जो थे वो द्विवेदी युग के रचनाकार थे, द्विवेदी युग के निबंधकार थे। और जैसे जैसे बालकृष्ण भट्ट का प्रवर्तन हुआ, बालकृष्ण भट्ट आए, तो मैं आपको बताऊं कि ये द्विवेदी युग में ये आए थे और हिंदी निबंध साहित्य का प्रवर्तन और विकास भारतेंदु युग से हुआ और स्वयं भारतेंदु जी जो हैं वो इसके प्रवर्तक बने। भारतेंदु बहुमुखी प्रतिभा संपन्न कलाकार थे। पंडित बालकृष्ण भट्ट उसी मंडल के एक प्रमुख और प्रतिभावान सदस्य थे। भट्ट जी का जन्म तीन जून सन अठारह को प्रयाग में हुआ। इनके पूर्वज मालवा के निवासी थे, पर किन्हीं कारणों से वे मालवा का परित्याग करके कालपी के समीप बेतवा नदी के तट पर बसे जटाकारी गांव में आकर रहने लगे और आ, पंडित वेणी प्रसाद भट्ट के यहाँ बालकृष्ण भट्ट का जन्म हुआ। भट्ट जी के पिता शुद्ध व्यावसायिक प्रवृत्ति के व्यक्ति थे, किंतु उनकी माता पार्वती देवी जो थी वो बड़ी सहृदय और विदुषी महिला थी। भट्ट जी हिंदी, संस्कृत और अंग्रेजी तीनों भाषाओं पर अच्छा अधिकार रखते थे। आजीवन अध्ययन, अध्यापन और साहित्य सृजन की प्रवृत्ति इनकी थी और उनके साहित्यकार के व्यक्तित्व के आयाम विविधात्मक और अनेक हैं। वास्तव में बालकृष्ण भट्ट का जीवन एक जीवंत संस्था के समान था। ये बड़े जीवट वाले व्यक्ति थे और सृजन और साधना में अनवरत मग्न रहते हुए ही वे 20 जुलाई सन 1914 को पंचतत्व में विलीन हो गए थे। युग चेतना के अनुरूप ही बालकृष्ण भट्ट जो थे एक बहुमुखी प्रतिभा के संपन्न साहित्यकार थे। इन्होंने कविता को छोड़कर साहित्य के शेष सभी रूपों पर अपनी कुशल लेखनी चलाकर अपनी मौलिक प्रतिभा का और कारित्री प्रतिभा, कर्म करने वाली प्रतिभा, साहित्य सृजन करने वाली प्रतिभा का परिचय दिया। बाबू गुलाब राय ने पंडित बालकृष्ण भट्ट के विषय में उचित टिप्पणी करते हुए लिखा है कि पंडित बालकृष्ण भट्ट भारतेंदु युग के सर्वप्रमुख और मंझे हुए लेखक के रूप में प्रतिष्ठित हैं। इन, इस युग में जैसा प्रौढ़ व्यक्तित्व किसी दूसरे लेखक में नहीं है। भट्ट जी का प्राणवान व्यक्तित्व उनके सभी निबंधों में झलकता हुआ मिलेगा। इस दृष्टि से उनकी तुलना अंग्रेज़ी के निबंधकार चार्ल्स लैम्ब से की जाती है। लैम्ब के निबंधों में जैसी निष्कपटता, रस और काल्पनिक उड़ान उनके प्राय सभी निबंधों में दृष्टिगत होती है। भट्ट जी ने अनेक निबंध, अनेक विषयों पर निबंध रचना की है। विषय वैविध्य की दृष्टि से उन्हें भारतेंदु युग का प्रतिनिधि रचनाकार कहा जा सकता है और उन्होंने एक हिंदी वर्धिनी संस्था की स्थापना की और उसके अंतर्गत एक हिंदी प्रदीप नामक <clears throat> पत्रिका का प्रकाशन भी किया। उन्नीस में नूतन ब्रह्मचारी और एक अजान सौ सुजान इनके अच्छे उपन्यास कहे जा सकते हैं। नाटककार के रूप में भट्ट जी ने अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन किया है। कुल मिलाकर इनके नाटकों की पंद्रह तक संख्या पहुँच जाती है। इनके द्वारा लिखित नाटकों के काम है, नाम है शिक्षादान, पद्मावती शर्मिष्ठा, दमयंती स्वयंवर, कलिराज की सभा, रेल का विकट खेल, बाल विवाह, बृहन्नला, जैसा काम वैसा परिणाम इत्यादि। भट्ट जी के संपूर्ण निबंध तीन संकलनों में उपलब्ध हैं। इनके नाम हैं साहित्य सुमन, भट्ट निबंधावली, भाग एक और भाग दो। देखिए, भट्ट जी की जो विशेषता थी वह थी, भट्ट जी ने अपने जीवन और जीवन के समान ही विचारों को व्यक्तिगत बहुमुखी अनुभव के आधार पर गढ़ा था। उनके अनेक जो निबंध थे वो स्वानुभूत और आधृत विचारों पर आधारित थे। इनकी पैनी बुद्धि थी, तीक्ष्ण बुद्धि थी और विश्लेषण क्षमता खूब थी। अतः इन्होंने उसका प्रणयन किया और प्रसिद्ध समीक्षक डॉक्टर रामविलास शर्मा के अनुसार पंडित balkrishn bhatt विचारों की उदारता में युग के साथ थे कहीं कहीं उस, उससे आगे भी। धर्म, दर्शन, इतिहास, साहित्य आदि के प्रति भट्ट जी के विचारों को देखकर ये कह सकते हैं कि वह अपने युग के सबसे महान विचारक थे। देशभक्ति, समाज सुधार और समाज उत्थान उनके निबंध साहित्य के मूल स्वर हैं। राजनीतिक विचारधारा की दृष्टि से भी वे उग्र विचारधारा के पोषक थे, इसलिए उन्हें और उनके पत्र हिंदी प्रदीप को भी विदेशी शासकों का कोपभाजन बनना पड़ा। अंत में बम क्या है? शीर्षक कविता के प्रशासन पर मांगी गई जमानत के कारण हिंदी प्रदीप का प्रकाशन विवश होकर बंद करना पड़ा। भाषा की शैली, भाषा की दृष्टि से भट्ट जी की शैली के तीन रूप हमें प्राप्त होते हैं। देखिए कौन कौन से। संस्कृत प्रधान शैली, उर्दू शब्दावली से युक्त शैली और विदेशी शब्दों से पूर्ण शैली। जहाँ कहीं आपने अपने निबंधों में गंभीर विषयों का विवेचन किया है, वहाँ आपकी भाषा संस्कृतनिष्ठ हो गई है, साथ ही अलंकृत भी। यथा प्रत्येक मनुष्य यावत अभ्युदय और सर्वसुख का अनुभव करते हुए परिकृत्यपूर्ण काम और आयु प्राप्त करे। साधारण विषयों का वर्णन करते हुए भट्ट जी का झुकाव उर्दू मिश्रित जन सामान्य की भाषा की ओर रहा है, जैसे चंद्र के उपदेश का असर बड़े बाबू पर कुछ ऐसा हुआ कि उस दिन से यह सब सोबत से मुँह मोड़कर अपने काम में लग गया। सवेरे से दोपहर तक सब काम देखता, दोपहर के बाद दो बजे से इलाकों का सब बंदोबस्त करता, वाइल और तहसील की एक एक पद खुद जांचता था। भाषा को सशक्त, सरस और प्रवाहपूर्ण बनाने के लिए भट्ट जी मुहावरों, सूक्तियों, उद्धरणों और भाषा के तद्भव शब्दों का खुलकर प्रयोग किया करते थे। साथ ही ध्वनि साम्य के अनुरूप शब्दों को दोहराने की उनकी प्रवृत्ति थी। यही कारण है कि उनके निबंधों में गुण अवगुण, मिठास, परात, तसनाई आदि जैसे तद्भव शब्द, नाऊ, ब्राह्मण, दाऊ जाति देख गुर्राऊ जैसी उक्तियाँ और देखना भालना गंवार संवार जैसे शब्द युग्मों के उदाहरण द्रष्टव्य हैं। अंग्रेजी और अरबी फारसी भाषाओं के प्रचलित शब्दों का भी आपने आवश्यकतानुसार निसंकोच प्रयोग किया है। साथ ही मरपच और सुंदराया जैसे देशज और विकृत शब्द भी उनकी भाषा में यत्र तत्र बिखरे पड़े हैं। शिष्ट, मार्मिक एवं अवैयक्तिक हास्य व्यंग भट्ट जी की प्रमुख विशेषता है, परंतु भाषा का स्खलन और व्याकरणिक लापरवाही भारतेंदु युग के निबंधकारों का एक बड़ा भारी दोष है और इस दोष से पंडित balkrishn bhatt जैसे लेखक भी अछूते नहीं रह पाए हैं। यों तो भट्ट जी परवर्ती द्विवेदी युग में भी रहे, पर वे वास्तविक उपज भारतेंदु युग की ही थे। निबंधकार के रूप में पंडित balkrishn bhatt का व्यक्तित्व सभी दृष्टियों से अप्रतिम है। भट्ट जी को अपने व्यक्तित्व और बाहर की ओर इस प्रकार का अनवरत संघर्ष करना पड़ा था, उससे उनके व्यक्तित्व और कृतित्व में इतनी प्रखरता और इतना पैनापन ला दिया था कि इसकी समता किसी दूसरे से संभव नहीं है। इनके व्यक्तित्व और दृष्टिकोण के विषय में बाबू गुलाब राय ने यह लिखा है कि भट्ट जी ने अपने जीवन और जीवन के समान ही अपने विचारों को व्यक्तिगत बहुमुखी अनुभव के आधार पर गढ़ा था।
उनके अनेक इन स्वानुभव स्वानुभव पर आधारित विचारों की चमक उनके गंभीर स्वाध्याय से आई थी। अनुभव और अध्ययन का अनूठा सामंजस्य हमें उनके साहित्य से दृष्टिगोचर होता है। यद्यपि परंपरा को छोड़ने का, छोड़कर चलने की प्रवृत्ति भट्ट जी में बिल्कुल नहीं दिखाई देती, फिर भी परंपरा का अंधानुकरण उन्होंने कभी नहीं किया। परंपरागत विचारों का विश्लेषण पैनी बुद्धि और सतर्क मस्तिष्क से इन्होंने किया है। ऐसा करते हुए उनका ध्यान समाज कल्याण की ओर, राष्ट्रहित की ओर लगा रहा। निष्प्राण परंपराओं, पाखंडपूर्ण धर्म, अस्वस्थ दर्शन, सामाजिक जड़ता को भट्ट जी समाज और राष्ट्र के लिए घातक मानते थे। अतः साहित्य सृजन करते समय इनका मुलाहजा इन्होंने कभी नहीं किया। उनकी लेखनी सदैव इनका निराकरण करने में प्रवृत्त रही। उनके यथार्थवादी प्रगतिशील दृष्टिकोण की अन्विति हमें उनके समस्त साहित्य और विशेषतः निबंधों में मिलती है। यही है वे रेखाएँ जिनमें रंग भरकर भट्ट जी के निबंध साहित्य का एक समग्र आकलन संभव हो सकता है।